हैलो फैंज वेलकम कर सृईगीअ किचिन होली आने वाली है तो आप सब भी होली की तियारी में लगे होंगे तो चलिए फिर आज सृईगीई किचिन में मैं बना रही हूँ आलू के पापड तो आलू के पापड बनाने के लिए मैंने आलू को बॉल कर लिया है और यहने एक तो आलू में लेने है पतले चिक्कल बाले इसतरीके के आलू आप लेंगे एकदम पतला चिकल रहता है इसु zentacra बाले से हमारे आलू पहों अच्छे से बनकर तयार एक चाहिएंगे था कि अखिंगे की देखिये ऐर और सब्सक्राइब यहां भी सेंदा नमक क्यूत्थ स्वादा नमक यूज़ कर रही हूं ताकि आप इसे व्रत में भीखा सकते हैं और जैसकि आपको पता है होली के तुरंत बाद नवरात्रे आ जाते हैं तो यहां पर मैं स्वादा नमक यूज़ कर रही हूं स्वाद अनुसार कुटि हुई लाल मिर्च जीरा कुटि हुई लाल मिर्च मैंने एक से देर चममच यूज़ करी है और जीरा भी मैंने एक चममच यूज़ करा है और अब इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम ऐसे एक प्लेट में थोड़ा सा ओईल लगा लेते हैं यहां मैं सरसु का तेल यूज़ कर रही हूँ ताकि जब हम इस पे पेडियां रखे तो वो चिपके नहीं अब थोड़ा सो ऐल ऐसे हाथ में लेंगे और इसकी पेड़ी बना बना के रखते जाएंगे जादा बड़ी नहीं लेनी है हमें यह नीवू के साइस के लिए मैंने लगा तेखिए मैंने ऐसे यह पेड़ बना के तयार कर ली है सारे आलमों की और अब अब ऐसे एक प्लेड़ी बना के तयार कर ली है जजानी लेंगे यह कोई भी पैकिंग पंदु या कोई भी पंदी सरह की आपसी घर पर होगी उसे आप इसे कट कर लें और खोल में और थोड़ा सा ओली लगा ले दोनों तरफ आपको कोल मशीन की जरूरत नहीं है, किसी चीज की जरूरत नहीं है, आप ऐसे हाथ से ही घर पर आलू के बढ़िया फापड बना के त्यार कर सकती हैं, तो ओल अच्छे से लगा ले, थोड़ा सा और लगा ले, लेकिन ध्यान लखें कि ये चिपकी नहीं, अब ऐसे एक अलू की पेड़ी लेके दर दें और इसे कवर कर दें, और अब इसे हाथ से धीरे धीरे पैस करें, ये रेखिए, इस तरीके से हमने आलू के पापड को फेला लिया है, एक वली, पुरा अच्छे से एक सार फेला लिया है, अब मैं आपको बताती हूँ, आगे क्या करना है, अब हम ऐसे एक दूपत्ता या सारी बिच्छा लेंगे कहीं पर, जहां पर जादा कोई आता जाता ना हो, वहां पर हम इसे बिच्छा लेंगे, और हलके से हाथ से खोलेंगे पनी को, और इसे ऐसे रख देंगे, और थोड़ा सा टैप कर देंगे हाथ से, और बहुती हलके हाथों से खनी को उतार लेंगे, ऐसे ही हम सारे आलू के पापड बना कर तियार कर लेंगे, और हमें इसे कोई धूप दिखाने की जरूवत नहीं है, ये पंखे में ये सूप जाएंगे, अगर धूप नहीं आ रही है, तो आप इसे, या फिर आप धूप नहीं दिखा सकते, तो भी भी आप इसे घर पर ही कमरे में बना कर सुखा सकते हैं, तो चलिए फिर मैं सारे प कापड़ बना के दिखा देती हूं ऐसे हमने पेड़ी रखी और इसे कवर कर दिया और हल के हाथों से प्रेस कर दिया जहां पर आपको लगे कि थोड़ा सा आलू मोटा सा रह गया उसे आप पर फोड के उसके साथ में मिक्स कर दें उससे वह इक्वल पैल जाएगा यह देखिए हमारा आलू का पापड तियार होंगे यह देखिए अब इसे भी में चाके वह इसी दुपटे पर फैला दूँगी और इसी तरीके से हम सारे आलू के पापड बना कर तियार कर लेंगे ये देखिए हमने सारे आलो के पापड इस तरीके से बना कर तयार कर ली हैं और अब इने सूखने में 2-3 दिन का टाइम लगेगा तो आप भी इस तरीके से अपने घर पर आलो के पापड बना कर तयार कर सकते हैं वो भी बिना किसी मशीन की मदद के तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेयर और कमेंट करें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेंस करें और अपनी होली बहुत ही शानदार तरीके से मनाए थैंक यू